Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ओमान डी टेन की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर Ghubrah giant versus Bousher boosters के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच के, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से आपको के सी सी टी ट्वेंटी के वीडियोज मिलेंगे, यहाँ पर जूनियर टी ट्वेंटी के वीडियोज मिल जाएंगे, साथ ही में आ, क्वालिफायर मैचेस के चालू हो गए, वर्ल्ड कप क्वालिफायर मैचेस शुरू हो गए, उसके मैचेस के भी वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच यहाँ पर शाम को, रात को आठ बजे Al Amerat cricket ground Oman cricket ministry top one में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, रन अच्छे खासे बनते हैं। और टॉस की बात की जाए तो वैसे बैटिंग, पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है। यहाँ से आंकड़े थोड़े से उलट पुलट हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पे मैंने अभी तक देखा है कि पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं गुबरा जायंट की। गुबरा जायंट की तरफ से यहाँ पर पी कन्नन और जैसे निषाद के सिद्धा सिद्धलवी यहाँ पर ओपनिंग करवा सकते हैं। कन्नन की बात करें तो टीम की कैप्टनशिप करवाता हुआ नजर आएगा। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर आपको Nishad right arm medium fast गेंदबाजी करवाता हुआ नजर आएगा। ओवरऑल रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो 54 मैचेस का अनुभव है टी ट्वेंटी का, वहाँ पर उन्होंने एक हज़ार छियासी रन किए सत्ताईस के एवरेज से। आ, साथ में यहाँ पर 57 विकेट्स भी निकाले उन्होंने एक सौ चौरानवे ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। तो इंपॉर्टेंस रहेगा ऐसे पी कन्नन डेफिनेटली लेके जाएंगे। बाकी निषाद के सिद्धालवी की बात की जाए तो 16 मैच के अंदर करीबन 32 के एवरेज से चार सौ उनचास रन है, साथ में ऐसे 34 विकेट भी निकाले हुए है। बैटिंग बॉलिंग दोनों ही से ऐसे तगड़ा परफॉर्मेंस दे, देगा, तो ये दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंस रहने वाले हैं। इवन कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए I think यहाँ पर निषाद के साइदला भी एक अच्छी पिक बन सकते हैं। हालांकि यहाँ पर ये वो पहली बार खेलेंगे। बाकी लक्ष्मी नारायणपुरा की बात करें तो अभी रिसेंटली जो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप की जो मैचेस खेली गई थी ना वहाँ पर एशिया डिवीजन की, वहाँ पर उन्होंने ओपनिंग भी की थी। ओपनिंग के साथ साथ ऐसे कभी कभी ओवर्स वगैरह करवा लेते। शुरुआत तो उनकी काफ़ी ख़राब रही थी, लेकिन आखिरी की कुछ मैचेस के अंदर उन्होंने बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से परफॉर्मेंस दिया था। इवन लास्ट मैच जब वो खेले थे ना, लास्ट मैच के मेरे कैप्टन थे, तो हो सकता है यहाँ पर एज अ प्लेयर तो मैं इनको लेके जाऊँगा, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी यहाँ से लक्ष्मी नारायणपुरा को कर सकता हूँ। के नटराजन की बात की जाए तो ऐसे फोर्टी एट मैचेस में चौबीस के एवरेज से चार नौ सौ तीन रन है।
तो यहाँ से बैटिंग तो ठीक ठाक करवा लेते हैं, इवन बॉलिंग भी काफ़ी अच्छी करवा लेते हैं। सिक्सटी छियासठ विकेट निकाले उन्होंने एक सौ छब्बीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। हर एक मैच के अंदर जैसे एक से दो ओवर्स की गेंदबाजी करवा सकते हैं, प्लस बैटिंग से भी ऊपर आ सकते हैं, संभावना काफ़ी ज़्यादा है। देखो इनका बैटिंग लाइनअप की बात करो तो बैटिंग इनकी काफ़ी तगड़ी आप देख सकते हो, करीबन सातवें आठवें नंबर तक आपको बैटिंग से सभी के आंकड़े अच्छे दिखेंगे। तो यहाँ पर बैटिंग जो ऑप्शन है, बैटिंग सेक्शन यहाँ पर ऊपर नीचे भी हो सकता है, ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखे चलना, क्योंकि वैसे रेगुलर बेसिस पर नारायणपुरा भी ओपनिंग करते हैं, यहाँ पर कन्नन भी ओपनिंग आ सकते हैं। यहाँ से धनंजया की बात करूँ तो ये भी बैटिंग ठीक ठाक करवा लेते हैं, लेकिन इनको शायद मैं ऐसे स्मॉल लीग के अंदर प्रेफर नहीं करूँगा। बाकी बात करें ऐसे अरुण देव को आप लोग ट्राई कर सकते हो। रिजवी मोहम्मद की बात की जाए तो लेफ्ट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ यहाँ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करवा लेता है। बैटिंग से शायद नीचे आने की संभावना है इनकी, हालांकि कभी कभी ऊपर भी आ जाते हैं, तीसरे चौथे नंबर पर भी आ जाते हैं, तो यही बात है। तो आप लोग डिफरेंस एलिमेंट को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बात करें तो तनुज शिव कुमार अभी recently under 19 world cup Asia qualifier जो थी वहाँ पर ये भाई साहब भी खेले थे, जहाँ पर रेगुलर बेसिस पर उन्होंने विकेट्स भी निकाली थी। शुरुआत में एक आदमी ये पहली मैच के उनको विकेट नहीं मिली थी, बाकी इन्होंने जो वार्म अप मैच भी खेली थी ना वहाँ पर उन्होंने तीन चार विकेट निकाली थी। बैटिंग से भी कभी कभी ऊपर आ जाते हैं यहाँ पर चौथे पाँचवें नंबर पर, इनको जरूर लेके जाना है। तनुज शिव कुमार हमारी टीम के अंदर डेफिनेटली रहेगा, क्योंकि उन्होंने अंडर नाइनटीन जो अभी खेली गई थी वो फिफ्टी ओवर्स की थी, लेकिन वहाँ पर उन्होंने परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा किया था, तो हम लोग ट्राई कर सकते हैं। बाकी सुनील कनक राजा ओके ओके रहेंगे, इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करना है। यहाँ से मोहम्मद वकास की बात करें तो पंद्रह मैच के अंदर पंद्रह विकेट है। आई लोग I think शायद इनको हम लोग ट्राई कर सकते हैं, ये भी शायद अंडर नाइनटीन के प्लेयर है। तो बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि अंडर नाइनटीन की तरह अंडर नाइनटीन में अभी रिसेंटली परफॉर्म करके यहाँ पर अपनी जगह बनाई है, तो ये सारे प्लेयर्स को हम लोग यहाँ से एडवांटेज इनका उठा सकते हैं। जस जसप्रीत, अरे बुमराह यहाँ पर आ गया क्या? <laughs> नहीं, जसप्रीत सिंह है, पाँच मैच के अंदर ग्यारह विकेट है, ट्राई कर सकते हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है और मिडल ओवर्स में आएंगे, एक आधी ओवर्स करेंगे, ये दो ओवर्स पूरी भी करवा सकते हैं। मोहम्मद सिराज भी आ गए हैं, जसप्रीत बुमराह भी आ गए हैं। <laughs> ये सारे देखो इनमें से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। अभी के लिए हम लोग आगे आगे बढ़ते हैं और बाउशर बूस्टर्स की बात करते हैं, जिनका शॉर्ट नाम है यहाँ से बी ओ बी, यानी आपको पता ही है क्या होता है। ओपनिंग में ऐसे आसिफ खान और यहाँ पर अजमतुल्लाह काजी दोनों ओपनिंग करवाएंगे। देखो अजमतुल्लाह काजी की बात करें तो ये थोड़े से इनकंसिस्टेंट हैं, कभी कभी परफॉर्मेंस देते हैं तो काफ़ी बड़ा परफॉर्मेंस दे देते हैं और हिट एंड मिस टाइप जो प्लेयर बोलते हैं ना उसी तरह का है। लेकिन यहाँ पर आसिफ खान डेफिनेटली अच्छे पिक है, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी हम लोग करते हुए जा सकते हैं। और ज़्यादातर जब भी इनकी मैच होती है आसिफ खान की तो मेरे ज़्यादातर यहाँ पर कैप्टन ही होते हैं और अगली मैच के अंदर भी मैं इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ। हमाद मिर्जा की टीम की कैप्टनशिप करवा रहे, ओवरऑल बैटिंग काफ़ी अच्छी करवा लेते हैं। पैंतीस मैच के अंदर अट्ठाईस के एवरेज से पाँच सौ सड़सठ फाइव सिक्सटी सेवन रन है, ट्राई कर सकते हो। लेकिन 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 ये भाई सबको बिल्कुल मिस मत करना। अब्दुल रऊफ ओपनिंग में भी आ सकते हैं, चांसेस है यहाँ पर आसिफ खान के साथ अब्दुल रऊफ का ओपनिंग करने का, लेकिन अब्दुल रऊफ के नाम का यहाँ पर बॉलर में बहुत ही बड़ा खौफ है।
काफ़ी ज़बरदस्त छक्के मारते हैं, शुरुआत उनकी काफ़ी अच्छी रहती है। इवन पहली बैटिंग ऐसे वाउशर बूस्टर्स की आएगी तो शायद मैं यहाँ पर कैप्टन अब्दुल रऊफ को कर सकता हूँ। हिट एंड मिस टाइप के ये, लेकिन ज़्यादातर इनको मैंने देखा है बड़े स्कोर करते हुए और ज़्यादातर ऐसे शुरुआत के मैचेस में ही। शुरुआत की एक दो मैचेस के अंदर ज़बरदस्त चलते हैं तो इनको हम लोग जरूर लेके जाएंगे यहाँ पर, और कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। आदिल शफीक को आप लोग डिफरेंस में ट्राई कर सक-, कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी वो ऊपर आ सकते हैं। बाकी चांसेस तो कम है, लेकिन इसके लिए बोल रहा हूँ इसे रिस्की तौर पर ट्राई करने का। बाकी सुफियान महमूद बैटिंग बॉलिंग दोनों इसे एडवांटेज देंगे, तो इनको डेफिनेटली लेके जाना है। हम्माद इफराक की बात करूँ तो ये ओके ओके रहेंगे। बाकी Bilal M Shah very important pick, even पहले गेंदबाजी आती है तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। फवाद अली, फवाद अली को आप लोग ट्राई करिएगा, लेकिन यहाँ पर फैयाज भट्ट है, डेफिनेटली हमें लेके जाना है। काफ़ी ज़बरदस्त बॉलर्स हैं, इवन टी टेन वगैरह में भी ऐसे दो से तीन विकेट निकालने की क्षमता रखता है और इंटरनेशनल मैचेस वगैरह भी खेला हुआ है ओमान की तरफ से। काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, अनुभवी प्लेयर है, तो फैयाज बस तो डेफिनेटली रहेंगे। बाकी शाहबाज शाह को आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई करिएगा और बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनकी स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेंगे। अभी के लिए देख लेते हैं हम लोग हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ड्रॉप कर सकते हैं। आप जाइए सीधा टेलीग्राम में, वहाँ जाके telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा और जल्दी से वापस जाइए, हम लोग आखिरी की टीम देख लेते हैं। तो विकेट कीपर में से यहाँ से मैं अब्दुल रऊफ को ही लेके जाऊंगा, क्योंकि इनके नाम का ही सामने बॉलर्स में खौफ है, तो इनको मैं लेके जाऊंगा। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे पी कन्नन, एच इफराक और ऐसे आई रिजवी मोहम्मद को लेके जाएंगे। यहाँ पर आप लोग हम्माद मिर्जा को ट्राई कर सकते हो, प्लेयर अच्छा है, भरोसा रख सकते हो इनके ऊपर। बॉलिंग ऑलराउंडर में से ऐसे आसिफ खान और ऐसे लक्ष्मी नारायणपुरा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी के नटराजन या फिर जसप्रीत को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में ऐसे ऐसे एफ अली, बी मोहम्मद शाह और यहाँ पर के कलाडी, एन कलाडी, शाहिद, शाहिदुल्ला ऐसा कुछ नाम है, इनको लेना है। और फैयाज भट्ट और टी शिव कुमार हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। तो टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रह सकती है हमारी। देखो कैप्टन मैंने यहाँ पर आसिफ खान को किया है, सेफ भी है और परफॉर्मेंस भी दे सकता है, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से, तो इसके लिए मैंने इनको कैप्टनशिप दी हुई है। वाइस कैप्टन मैंने नए टैलेंट को दिए, न्यू टैलेंट है यहाँ पर आ, ओमान का, जो कि टॉप में आएगा और ओवर्स करवा सकता है। देखो इन्होंने बात करो वनडे में अभी जो खेला गया था ना अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप, वहाँ पर वनडे था, यानी कि दस, दस ओवर्स इनके भाग में आती थी, वहाँ पर विकेट्स भी निकालते थे और बैटिंग से भी टॉप में आते थे। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि एक दो ओवर्स करेंगे, प्लस बैटिंग से भी ऊपर आने की संभावना है। अगर आप लोग इनको नहीं करना चाहते तो ऐसे बी मोहम्मद शाह या फिर यहाँ पर के कलाडी जो है इनको आप लोग वाइस कैप्टन कर सकते हैं, यहाँ पर अब्दुल रऊफ को कर सकते हो। ये कुछ प्लेयर है जिनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मेरी टीम की बात करो तो कुछ इसी तरह से रहेगी। याद रहे कि जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आपको लाइक कर देना है, साथ ही में अपने दोस्तों में इसको शेयर कर दीजिएगा और साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आपको करना क्या है, आपको अच्छे से वीडियो देखना है, अच्छी सी टीम बनाना है और दो चार कॉम्बिनेशन बना के आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह भी खेल सकते हो। बाकी पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छी मीनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।